हेलो वेलकम टू माई चैनल दोस्तों आज हम लाए से मार्केट में डिवीडेंट से जूरी भी खबर क्रिसिल कंपनी अपने शेयर ओल्डर को डिवीडेंट देने जा रही है इसकी एक स्टेट है 33 आप इसको बायर करना है गुन 33 तक इसको होल्ड करना है एक चार तक ताकि इस डिवीडेंट का आपको भाइदा मिल सके अभी इसकी प्राइस चल रही है तीन जाद तीन सुरुपे और कंपनी अपने शेयर ओल्डर को डिवीडेंट देगी 23 रुपे जैसे मालों आपके आप 200 से रहे तो कंपनी डिवीडेंट के रूप में आपको 2300 रुपे पे करेगी और अब किसी कंपनी के पुराने रेकॉर्ड ये कंपनी कैसी है इसके बारे में हम कुछ जान कर या लेते हैं इस कंपनी ने लॉंग टम में अपने शेयर होल्डर को डिवीडेंट हर साल कुछ न कुछ दिया है जैसे मानलों 2022 में इन्होंने पुरे येर में 50 रुपे डिवीडेंट दिया है और 2021 में अपने शेयर होल्डर को डिवीडेंट 40 रुपे पर येर दिया है और 2022 में सिविल कंपनी क्रिसिल कंपनी ने अपने शेयर होल्डर को 25 रुपे डिवीडेंट पुरे साल पर में दिया है और 2019 में इन्हों ने डिवीडेंट दिया है तीस रुपे इनका पुराना रेकॉर्ड चार साल में डिवीडेंट के रूप में देखा जाए तो बहुत अच्छा है इसलिए आप चाहो तो इस कंपनी में लॉंग टर्म रह सकते हो और इस कंपनी ने एक बार अजार सेल में करन वर्ड हो गहे है इसलिए फिसल कमपनी बहुत अची है आप इसको चाहो तो लॉंग टर्म इसको बाए कर सकते हो और सेवी के नियम के एस कंपनी में अभी मेरी कोई होल्डिंग नहीं आप इस कंपनी में अपन कुछ बैलेंस के बारे में कुछ जैनकरया देते हैं इस कंपनी ने पिछली साल 564 करोव रुपे प्रॉफिट दसाए और इसके अनुसार यह कंपनी प्रॉफिट में की कंपनी यह और इस कंपनी ने सेल दसाए है 2800 करोर रुपए की सेल दसाई इन्होंने और इनका डेट जीरो है इसका मतलब इन्होंने बजार से उदार वगारा कुछ भी नहीं उठाए है और इनकी कैपिटल देगे मार्केट कैपिटल देगे तो 4185 करोर रुपए है और इन्होंने पिछले एक साल में इन्होंने 19% का रिटन दिया है इसलिए आप चाहो तो लॉंग टम में इस कंपनी में होल रह सकते हैं कितनी हैं उसके बारे में कुछ जानकरिया लेते हैं इस कंपनी में पर मोटर की होल्डिंग 26.7 है और एफ यह की फोल्डिंग है वोल्डिंग इनकी 6.8 और डी आयाई की ओल्डिंग है 13.04 पर सेंट और पब्लिक इनकी ओल्डिंग है 13.8 पर सेंट यह इनका सेरो होल्डिंग का पैटन है